जय श्री श्याम। हमारे का सारा श्याम हमारा बाबा श्याम आपकी हर मनोकामना को पूरी करे और आपकी कोई भी दुख हो उस दुख को दूर करे। मैं बाबा श्याम से यही अरदास लगाता हूँ। अब आज बात करने वाले हैं कि कुछ भाइयों को ये भी नहीं पता कि बाबा श्याम का भोग कैसे लगाया जाता है। और 2000 जो हमारा आ रहा है 22, तो बहुत अच्छी बात है कि 2021 में हम बहुत से दुख देखे हैं, तो 2022 के अंदर हम बहुत सी अच्छी ज़िंदगी जिए, खुशियाँ भरी हम ज़िंदगी जीना चाहते हैं, तो हम जिएंगे भी। पर आपको बता दूं कि बाबा श्याम का 2022 की जो पहली दिन होगा जनवरी को, भोग किस चीज़ का लगाएं ताकि पूरा 2022 हमारा अच्छा जाए। ये मेरा नया चैनल, दूसरा चैनल है MB Shyam Rang। प्लीज़ जैसे आप मेरे दूसरे चैनल को सपोर्ट कर रहे हो वैसे इस चैनल को भी सपोर्ट करो। इस चैनल पर भी आपको ऐसे प्यारे प्यारे भजन भी सुनने मिलेंगे और ऐसी जुड़ी जुड़ी बातें वो भी इस चैनल पर भी आपको मिलेगी। मैं आपको जल्दी बहुत अच्छी सी वीडियो और भी दूंगा। 2022 में आपके घर में कोई प्रॉब्लम और चल रही है तो मैं एक नई चीज़ भी लेके आ रहा हूँ जिससे उपाय बताया करूँगा। मैं इस चैनल में लगभग ज़्यादा वीडियो उपाय की डालूँगा। और मैं मेरे गुरुजी कहते हैं उन मतलब वो कुछ उपाय के बारे में अच्छे जानते हैं, वो करते भी हैं। उनसे उपाय जो जिसने किए हैं उनके 100% 110% फ़र्क भी मिलता है। तो छोटे छोटे उपाय होंगे, दो दो तीन तीन मिनट की वीडियो होगी तो उसके माध्यम से आपको बताया करूँगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब करोगे तभी आपको इस वीडियो के बारे में या आगे आने वाली वीडियो के बारे में आपको पता चलता रहेगा। और आज की वीडियो में है कि 2022 के जो जनवरी आने वाली है, 1 जनवरी के दिन हम बाबा श्याम की पूजा करें, कैसे करें और क्या भोग लगाएं और क्या ऐसा काम करें कि हमारा 2022 सभी पूरा अच्छा जाए। और जो कोई छोटे मोटे हमारे काम रुके हुए हैं, तो काम नहीं बन रहे हैं, हम खाटू जा भी रहे हैं पर हमारे काम नहीं बन पा रहे हैं, तो वो काम कैसे बनेंगे। तो इन सब बातों का जवाब आज इसी एक वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो हम बनाते रहते हैं, आपका साथ हम देते रहते हैं, बस आप हमारा साथ देते रहा करो चैनल को सब्सक्राइब करके। और जब आपने चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है, पहला लाल बटन नहीं है, लाल बटन तो उसको सब्सक्राइब करना होगा, जब लाल नहीं है तो आपने पहले कर रखा है तो फिर आपका दिल से धन्यवाद है। और जो ना भी करे उसका भी धन्यवाद है, क्योंकि उसने वीडियो तो देखी, एक व्यू तो दिया उसने। और इधर एक लाइक का बटन है, वो लाइक जरूर कर देना। लाइक आप करोगे तभी हमें खुशी मिलती है कि आप हमारी वीडियो से पसंद हो और आपको पसंद आती है और आप हमसे खुश हो तभी लाइक करते हो। करते हैं वीडियो शुरुआत, और वीडियो के एंड में एक अच्छी बात छोड़ने वाला हूँ जिससे आपका दिल खुश हो जाएगा और आपको प्राउड फील होगा हम पे कि भाई ने इस रियल में सच बताया। तो करे बताऊंगा, एंड में बताऊंगा। तो प्लीज़ आप वीडियो को अब शुरुआत कर रहे हैं तो जो जरूर जा बात आपको सूचना देनी है तो पहले वो जान लो। मैं अर्जुन आचार्य बाईस आपका स्वागत करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल में MB Shyam Rang में।
देखो बाबा श्याम का एक जनवरी को भोग लगाना है। कुछ भाई तो खाटू में भी होंगे, जैसे हम जा रहे हैं, बाबा का हुक्म तो है फिलहाल अब तक कुछ नहीं कह सकते, बाकी आगे का तो जैसे आप भी खाटू में जाओगे तो अच्छी बात है, बट आप घर पे जब बाबा श्याम भोग लगाना चाहते हो तो आपको बता दूं कि भोग के लिए आपके पास सबसे पहला कणक का जो दलिया होता है, दलिया ज़रूरी जो बात है दलिया, तो एक अपने देखो दलिया घर में हमारे लगभग मिलता ही है, तो दलिया उस दिन गौ माता को ज़रूर खिलाएं और गौ माता को एक रोटी भी ज़रूर खिलाएं, याद रखना। और खीचड़े का भोग, खीचड़ा होता क्या है, कई कहते हैं हमें खीचड़े के बारे में नहीं पता भाई, खीचड़ा होता क्या है। खीचड़ा बाजरी का बनता है और उसमें एक नमक डाला जाता है और उसमें दाल नहीं डाली जाती, दाल तो डाल दो तो खिचड़ी बन जाएगी वो, पर खीचड़ा बनाना होता है तो खीचड़े के अंदर दाल नहीं डलती, खाली नमक के साथ उसको उबाला जाता है और इसके अंदर घी से चमका जाता है, घी के साथ उसको तैयार किया जाता है। पहले उसको कूटना पड़ता है और उसकी पूरी विधि मैं आपको एक वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूँ। मैं जल्द एक वीडियो डालूंगा कि बाबा श्याम का खीचड़ा बनता कैसे और दूसरी क्या चीज़ है जो बाबा श्याम के भोग में जो उपयोग होती है और बाबा श्याम को सबसे ज़्यादा पसंद है, वो मैं बता दूं आपको क्या है कि बाबा श्याम के जो सबसे ज़्यादा पसंदीदा खीचड़ा और बाबा श्याम को एक कड्डी का भोग लगाया जाता है। कड्डी, कड़ी, कड्डी, कई बार लैंग्वेज में अलग अलग नाम लेते हैं। जो पीली सी होती है, लस्सी की जो बनती है, उसके अंदर आप तो लहसुन प्याज नहीं डालना, लहसुन और प्याज नहीं डालना। तो आप लहसुन प्याज नहीं डालोगे तो मैं कहता हूँ बाबा श्याम आपकी बरकत ज़रूर देंगे और वो उस चीज़ का भोग लगाओगे तो आपके घर में चमत्कार देखने को मिलेगा। और चमत्कार ना देखने को मिले तो मुझे कह देना आप यार, मैं लगभग खाटू में आता भी रहता हूँ। खाटू में सुबह की साढ़े पाँच की मैं जो आरती दर्शन होते हैं मैं वो हर बार करता हूँ और हर बार वापस से उम्मीद करता रहूँ और आपको दर्शन कराता रहूँ। तो आप इस चीज़ का उपयोग ज़रूर करना, बाबा श्याम का भोग लगाना, खीचड़ा और कड्डी का। और बात रही रोटी गऊ को और दलिया ज़रूर खिलाना, पका के नहीं कच्चा दलिया खिलाना है। अब एक बात और बता दूं आपको जो ज़रूरी बात है कि बाबा श्याम की जोत में देसी घी यूज किया जाता है और उपले के ऊपर ही बाबा श्याम की जोत ली जाती है। यानी कि कई भाई कहते हैं भाई हमारे घर थेपड़ी या गोसा नहीं है तो हम क्या करें, अंगारे पे ले लें। नहीं, अंगारे पे नहीं लेनी, बाबा श्याम की जोत उपले के ऊपर ही आती है। उपला आपके पास होना चाहिए। और जब अपने आप बाबा श्याम की जोत लो तो उसके पास में इत्र की खुशबू जरूर कर देना, बाबा श्याम बहुत जल्द आपके घर पे आ जाएंगे। ये कोई मैं जादू मंत्र तंत्र मंत्र नहीं बता रहा हूँ, एक अच्छा सा उपाय है, जो एक आसान सा उपाय है, वो मैंने आपको बताया है इस वीडियो के माध्यम से। और इस वीडियो के माध्यम से आपको ये जानकारी आपको मिल भी गई होगी, क्योंकि इस जानकारी के अंदर ऐसा कुछ नहीं था कि जो आपको पता ना चले। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ऑन कर देना, ताकि नई आने वाली वीडियो के बारे में आपको पता चल जाए और आपके घर में हर एक जो खुशियाँ हैं जो पेंडिंग है नहीं आ रही है वो खुशियाँ आपके घर में आ जाए। तो मैं अब अलविदा लेता हूँ कि मैं जो इजाज़त दो कि मैं और वीडियो बना सकूँ दूसरे मेरे एम बी खाटू वाले चैनल के लिए। तो प्लीज़ वीडियो को अपने सपोर्ट दिया तो दिल से धन्यवाद। ज़रूरी बात आपको मैंने सब बता दी है, तो कोई भूल चूक हो गई तो हमें क्षमा करें। हम आपके भी बच्चे हैं, आपके भाई हैं, आपके बहन भाई के सपोर्ट से हम चल रहे हैं और आपकी सपोर्ट हम कर रहे हैं। तो आप सपोर्ट करते रहे, एक दूसरे का साथ देते रहे। कोई भी श्याम प्रेमी दुख में उसका साथ जरूर दे। हमारे श्याम प्रेमी का एक किनारा, हारे का सहारा, श्याम हमारा। जय श्री श्याम। मिलूंगा अगली वीडियो में।